नमस्कार दोस्तों, आज हम शुरू करते हैं कार्तिक मास महात्तम के पांच में दिन की कथा, अध्याय पांच में ओम नमो भगवते, नंद पुत्राय आनंद वपुशे, गोपी जन बल्लवाय स्वाहा यहे एक अद्बुत मंत्र है, यह श्री कृष्ण का वह मंत्र है, जिसका जाब करने से मनुवान्चित्फल प्राप्थ होते हैं जो भी साधक इस मंत्र का जाब करता है, उसको समस्त अभीष्ट वान्चित वस्तों में प्राप्थ हो जाती हैं पूरी श्रधा, भक्ती और विश्वाश के साथ सवा लाख बार जब किया जाए तो जो चाहो वो मिलता है कार्तिक मास के मात्तम में पिछले अध्याए में कार्तिक वरत रखने वालों के लिए चार मुख्य कार्रे बताए गए हैं जिन्मी से सबसे पहला और सबसे मुख्य कार रहे है प्रातह स्नान तो चलिए अब सुनते हैं अपने अध्याए पांच की कथा कार्तिक मास के स्नान की विधी और नियम राजर प्रधु बोले हे नारज जी आपने कार्तिक मास में स्नान का फल कहा अब अन्य मासों में भी विधी पूर्वक्सनान करने की विधी नियम और उद्यापन की विधी बतलाएं देवर्शी नारद ने कहा हे राजर आप भगवान विश्नु के अंश से उत्पन हुए हैं आतहे आपको ये सब बातें पहले से ही ग्यात हैं फिर भी आपको यधाचित विधान वतलाता हूँ अश्विन मास में शुक्लपक्ष की एकादशी से कार्तिक के व्रत रखने चाहिए ब्रह्म महूर्त में उठकर जल का पात्र लेकर गाव से बाहर पूर्व अथ्वा उत्तर दिशा में जाना चाहिए दिन में या साइकाल में कान में जने उचड़ाकर पृत्वी पर घास बिछाकर सिर को वस्तर से अच्छे तरीके से ढखकर और मुह को भी भली भाती बंद करके थूक वे सांस को रोक कर मलवे मूत्र का त्याग करना चाहिए थतपश्चात, मिट्टी वे जलसे भली भाती अपने गुपतांगों को धोना चाहिए उसके बाद जो मनुष्य मुक्षुद्धी नहीं करता उसे किसी भी मंत्र जाप का फल प्राप नहीं होता अतहे दात और जीब को पूर्ण रूप से शुद्ध करना चाहिए और निम्न लिखित मंत्र का उच्चारण करते हुए दातुन तोड़नी चाहिए अर्थात व्रिक्ष से कहें हे वनस्पती तू हमको आयू, बल, यश, तेज, संतान, द्रिव्य, यग्य, एवं वेद पाठ की शक्ती और बुद्धी दे। इस प्रकार मंत्र को पढ़कर बबूल गूलर आदी किसी दूद के व्रिक्ष की बारे उंगल लंबी दातुन लावें। श्राद तिथी और व्रत के दिन दातुन ना करें। इसी प्रकार प्रतिपदा, अमावस्या, नवमी, श्रिष्टी तिथियों और रविवार तथा चंद्र ग्रहन अत्वा सूर्य ग्रहन के दिन भी दातुन ना करें। काटोदार व्रिक्ष, कटेरी, संभालू, कपास, पीपल, वट, अरंड और दुरगंद व्रिक्षों की भी दातुन नहीं करने चाहिए। तदंतर विश्णू और शिव के मंदिर में प्रसन्यता पूर्वक, विधी पूर्वक, गंध, पोश्प, तांबूल आदी ले जाएं और भगवान को बेल पत्र आदी पूजन के उपचारों के साथ नमस्कार करके गीता जी आदी स्तुति गान करें। एवं मधुरवानी में भजन गाएं और उसके साथ ही ताल, वीणा, मृदंग आदी, त्वानी से युक्त नाचने और गाने वालों का चंदन, पुश्प आदी से पूजन और स्वागत करें। क्योंकि देवाल्य में भजन कीर्टन करने वाले लोग विश्णू स्वरूप होते हैं। जैसे सत्युग में जप, तप, यग्य, दान आदी भगवान को प्रसन करते हैं। वैसे ही कल युग में भगवत गुडगान को ही भगवान श्रीहरी को प्रसन करने का एक मात्र साधन माना गया है। आगे नारत जी राज़ा प्रतु से बोले हे राजन एक बार मैंने श्रीहरी भगवान से पूछा कि हे प्रभु आप सबसे अधिक कहा निवास करते हैं। इसका उत्तर देते हुए भगवान ने कहा हे नारत मैं वैकुंठ या योगियों के हिर्दय में ही निवास नहीं करता। अपितु जहां मेरे भक्त मेरा कीर्टन करते हैं मैं वहां अवश्य निवास करता हूं। जो मनुष्य चंदन माला आदि से मेरे भक्तों का पूजन करते हैं उनका स्वागत करते हैं उनसे मेरी ऐसी ही प्रीती होती है जैसे की मेरे पूजन से भी नहीं हो सकती। जो मूड़ लोग पुराणों की कथा सुनकर मेरे भक्तो द्वारा किये गए संकीरतन गान को सुनकर उसकी निंदा करते हैं वे मेरे शत्रू के समान हैं। आगे नारज जी कहते हैं शिरीश, धतूरा, गिर्जा, चमेली, केसर, कंदार और कठल के फूलों और चावलों से भगवान विश्नु की पूजा नहीं करने चाहिए। उनका पूजन करना चाहिए। पूजन समाप्ती के बाद भगवान से शमायाचना और प्रार्थना अवश्य करने चाहिए। यथा हे सुरेश्वर, हे देव, नै मैं मंत्र जानता हूँ, नै क्रिया, मैं भक्ती से भी हीन हूँ, मैंने जो कुछ भी आपकी पूजा की है उसे पूरा करें। लक्ष्मी जी के चहाने वालों को तुलसी दल से गनेश जी की, दूब से दुर्गा जी की, अगस्त के फूलों से सूर्य की पूजा नहीं करनी चाहिए। और उसके बाद प्रदक्षिना करके दंडवत प्रणाम कर भगवान की कीर्टन स्तुति आदी उनकी प्रसन्यता के लिए करें और उनके सम्मुक गान आदी करके प्रार्थना द्वारा प्राद छमा करामें। जो कार्थिक मास की आधी रात में विधी पूर्वक विश्णू और भगवान शिव का पूजन करते हैं अपने पूर्वजो सहित निश्पाप होकर वैकुंट को चले जाते हैं। पेश्री कार्थिक मास महात्तम पंचम अध्याय संपूर्ण